भाई जब मुझे पता चला मैं हैरान हो गया, शॉक हो गया कि सच में ये चीज़ हुई है। मैंने आपसे कहा नहीं था कि यार अगर विंस मैकमैन होते तो ब्रॉक लेसनर की ये बुकिंग ना होती, ओमोस के साथ ये ट्रिपल एच आए हैं शायद इस वजह से मैच हो रहा है, लेकिन रिपोर्ट बिल्कुल अलग है इसके बारे में और ये सबसे रिलायबल सोर्स की तरफ से आई है। रेसल वोट्स ने ये बताया कि ब्रॉक लेसनर ओमोस का मैच करवाने के लिए एक स्पेसिफिक पावरफुल पर्सन था जिसने इसको करवाने के लिए आगे पुश किया और ये नाम विंस मैकमैन का ही है क्योंकि लिखा उन्होंने नहीं है लेकिन इस जीआईएफ के अंदर उन्होंने यूज किया और क्लियरली विंस मैकमैन वो बंदे हैं जिन्होंने ओमोस और ब्रॉक लेसनर का मैच सेटअप करवाया रेसलमेनिया। ये तो मैंने आपसे कहा ही था कि ट्रिपल एच आइडियाज लेते रहते हैं या फिर आइडियाज दिए जाते हैं उनको, चाहे उनको चाहिए हो या फिर नहीं। तो मैं हैरान हूँ यार देखिए विंस मैकमैन ने ऐसा क्यों किया। अब सिर्फ मुझे इसके पीछे एक रीजन नजर आ रहा है और वो है ओमोस को ओवर करना, क्योंकि बिग स्वेटी जो जायंट्स हैं हमेशा ही कहा जाता है वो पसंद आते हैं विंस मैकमैन को। तो हैरान हुआ भाई मैं इससे। आपके रिएक्शन जरूर बताना मुझे कमेंट्स में आपकी ब्रॉक लेसनर को ऐसे बुक किया विंस मैकमैन ने, जबकि पिछले रेसलमेनिया काफी सारी उठा के देखें तो ब्रॉक की अलग ही बुकिंग चलती है। Okay hello chatters, my name is Rohit and you are watching Wrestle Chatter. Welcome है गाइस आपका वॉइस ऑफ रेसलिंग के एक और नए एपिसोड में बड़ी सारी इंटरेस्टिंग बातें आपको बताने के लिए। लेकिन सबसे पहले गाइस हम लोग स्टार्ट करते हैं रेसलमेनिया के पोस्टर से और आप लोग ये स्क्रीन के ऊपर देख सकते हो। सबसे पहले तो मेरी एक जो कंप्लेन थी इस पोस्टर के बारे में, जो ग्राफिक आ रहा था कि ये थोड़े से ऐसे मतलब ऐसे मतलब जो कलर है वो ऐसा लग रहा था कि थोड़ा कम सा करा हुआ है, लेकिन अब ये काफी बढ़िया लग रहा है। ऊपर Cody Rhodes and Roman Reigns है जो कि हाईलाइट है पूरी रेसलमेनिया की, और नीचे अगर आप सुपरस्टार्स को देखो तो सबसे पहले नजर आपकी जॉन सीना के ऊपर ही जानी चाहिए। अभी तक wwe ने हमको कहा नहीं है कि जॉन सीना होंगे या फिर रेसलमेनिया में या फिर नहीं, लेकिन इस पोस्टर ने इस बात को काफी ऑब्वियस सा कर दिया है कि उनका मैच जो है ऑस्टिन थियरी के साथ ही होने वाला है। और बाकी जो सारे पॉपुलर स्टार्स है वो आपको यहाँ पर दिख ही जाएंगे। ब्रॉक लेसनर भी है, लोगन पॉल, सैमी ज़ेन भी है, बैकी लिंच। तो काफी अच्छा लग रहा है पोस्टर, और जिस तरीके से वो रेड कारपेट के ऊपर सुपरस्टार्स खड़े हुए हैं पूरी फील आ रही है इसकी। ग्राफिक के हिसाब से तो wwe ने अच्छा काम कर दिया रेसलमेनिया के लिए। अब देखते हैं जब ऑन कार्ड पर अच्छा काम करने की बारी आएगी तो क्या wwe कर पाती है या फिर नहीं। अगली स्टोरी गाइस थोड़ी सी शॉकिंग है और सोन्या डेविल अरेस्ट हो गई हैं। अब रीजन अरेस्ट होने का काफी लुच्चू सा है और रीजन ये है कि उन्होंने अपने पास फायर आर्म रखा हुआ था, बेसिकली हथियार रखा हुआ था, और उसका जो परमिट था वो सिर्फ फ्लोरिडा में था, लेकिन जब वो न्यू जर्सी पहुंची तो वहां पर वो वैलिड नहीं था, इसलिए उनको अरेस्ट कर लिया है। लेकिन उसके दौरान भी क्या होता है, ट्वीट भी आ रहा है सोन्या डेविल का, जहां पे आप देख सकते हो वो अपने जो लाइव इवेंट का मैच है अगेंस्ट शार्लेट फ्लेयर उसको हाइप कर रहे हैं। तो लोग यहाँ पर पूछ रहे हैं कि अरे तुम तुम जेल से भी ट्वीट कर सकते हो क्या, ऐसा भी ऑप्शन है क्या तुम्हारे पास? अब देखो ये जो अपने पास हथियार रखने का शुरू किया उन्होंने ये चीज, वो इसीलिए की थी क्योंकि आपको एक बार याद होगा मैंने चैनल में बताया भी था, अगर आप एक्टिव चैटर होगे, कि उनके घर पर एक बंदा घुस आया था इन्वेजन करने के लिए, और उस दिन सोन्या डेविल की जान भी खतरे में थी क्योंकि भाई तुम्हारे घर का एड्रेस ही पता चल गया और बंदा घुस भी रहा है अंदर, तो ये उनके लिए काफी शॉकिंग चीज थी। और उसके बाद से उन्होंने जो ऐसा हथियार है वो रखना शुरू कर दिया था, उसकी वजह से थोड़ी सी प्रॉब्लम आ गई, हालांकि कोई बड़ी टेंशन वाली बात नहीं, क्योंकि ऐसा नहीं कि उन्होंने कोई इंटेंशनली चीज करी है। अगली स्टोरी गाइस ब्रॉक लेसनर से रिलेटेड है। वीडियो की स्टार्ट में तो मैंने आपको बता दिया कि ओमोस और ब्रॉक लेसनर का मैच विंस मैकमैन का आइडिया है, लेकिन पहले क्या चीज ब्रॉक लेसनर के सामने रखी गई थी वो ब्रे वायट का नाम है। फाइटफुल ने यहाँ पर ये रिपोर्ट किया है कि ब्रॉक लेसनर के सामने ब्रे वायट एज अपोनेंट का आइडिया लेकर गए थे, लेकिन ब्रॉक लेसनर को ये चीज़ आइडिया पसंद नहीं आया और उन्होंने इस, इस वाली चीज़ को रिजेक्ट कर दिया। तो अगर ये आइडिया रिजेक्ट ना हुआ होता तो आपको ब्रॉक लेसनर और ब्रे वायट का मैच ही देखने को मिलता। मेरा थोड़ा यहाँ पर शायद ये अनपॉपुलर एक ओपिनियन होगा, लेकिन मैं शायद इतना पसंद ना करता इस फ्यूड को। मैं ओमोस के साथ ही मैं सेटिस्फाइड हूँ कि ठीक है वही हो रहा है, क्योंकि मुझे लगता है इससे दोनों कैरेक्टर्स का काफ़ी नुकसान हो जाता। ब्रे वायट मतलब फिट थोड़ा ऐसा यूनिक सा तो होता देखना, लेकिन शायद ये नहीं रहता इतना सही आइडिया, स्पेशली ब्रे वायट की जैसी स्टोरी लाइन चलती है। अब अगर बॉबी लेस्ली के साथ है तो एक थोड़ा फ़ायदा हो सकता है ब्रे वायट को, मतलब ऑब्वियसली क्योंकि ब्रे वायट को प्रोटेक्ट भी करके रखना होता है, तो ब्रॉक लेसनर के सामने प्रोटेक्ट कैसे होते हैं, और अगर ब्रे वायट प्रोटेक्ट होते तो फिर ब्रॉक लेसनर और ज़्यादा वैसी पप्पू नजर आ रहे हैं रिसेंट टाइम में, वो और ज़्यादा बेकार लगते हैं, क्योंकि wwe उनको अच्छा तो मैचेस में जितवा नहीं रही है। तो एटलीस्ट ओमोस के साथ करने से शायद एक होप तो है कि ब्रॉक लेसनर जो इतने टाइम से उनकी इमेज खराब हो रही है उसको बेटर कर सकते हैं, और शायद ये भी एक रीज़न हो सकता है कि ओमोस को उनके सामने लेके आया, आया गया हो। लेकिन फिर ये भी है कि भैया ओमोस ने ऐसा क्या कर दिया कि ब्रॉक लेसनर को उनकी जरूरत पड़ रही है अपनी इमेज को क्लीन करने के लिए, पता नहीं, थोड़ा कंफ्यूजिंग है। लेकिन ब्रे वायट का आइडिया ब्रॉक लेसनर ने रिजेक्ट कर दिया था। सोलो सिकोवा की गाइस शादी हो चुकी है, शादी हो चुकी है, बच्चे दो बच्चे होने के बाद में। और यहाँ पे आप लोग इस पिक्चर को देखो, वैसे तो पूरी वीडियो ही है, चलाऊंगा नहीं मैं ऑब्वियसली इसको, क्या पता नहीं कहाँ से कोई कॉपीराइट आ जाए, लेकिन सोलो सिकोवा यहाँ पर जिमी ऊसो एंड जे ऊसो के साथ हैं। और जे ऊसो को देखो भाई, टेलीविजन तो बड़ा ऐंठ में रहता है ये बंदा, लेकिन यहाँ पे पिक्चर में कितने मजे से फोटो खिंचवा रहा है। और यहाँ पे और भी वैसे wwe के सुपरस्टार्स मौजूद थे, मतलब एक ही थी नेओमी को ही नोटिस किया मैंने, तो अच्छी तरीके से जो उनकी शादी है वो हो चुकी है और बच्चे भी उनकी शादी में थे, तो ये तो अलग ही एक्सपीरियंस है कि बच्चे अपने माँ बाप की खुद की शादी में है। सैमी ज़ेन ने गाइस एक ट्वीट किया और गाइस उनको 21 साल पूरे हो चुके हैं एज प्रो रेसलर। यहाँ पर बता रहे हैं कि उनके 20 साल हो चुके हैं इस बिजनेस में। Was somehow my best, it started crazy and ended crazy. अभी तो एंड नहीं हुआ वैसे, लेकिन वो पूरी जर्नी की बात कर रहे हैं और वो लॉट्स ऑफ लव करके भी फैंस को ऐसे thank you सब बोल रहे हैं कि हाँ भाई इतने टाइम से वो प्रो रेसलिंग के इस पूरी दुनिया में है। ये पिक्चर भाई Roman Reigns की कैसी है, इसमें Roman Reigns की आंखें ऐसा लग रहा है भूतिया सी हो गई है। ये वही है जब हेलुआ किक उन्होंने मारी थी Roman Reigns का एलिमिनेशन चेंबर। अभी तो मुझे लगता है और भी ज़्यादा आगे फ्यूचर बहुत बड़ा होने वाला है सैमी ज़ेन का, स्पेशली अभी जो रिसेंटली वो फ्यूड में है Roman Reigns के साथ, उसके बाद से जजमेंट डे काफी तगड़ी फैक्शन चल रही है इस समय wwe में। और गाइस बम्प के शो पर जब फिन बैलर आया था तो उन्होंने इस बात को कंफर्म करके बता दिया कि जजमेंट डे अभी और बढ़ेगी, है रेसलमेनिया के बाद हम इसको और बड़ा करने का प्लान कर रहे हैं, यानी कि अभी तो सिर्फ चार ही बंदे हैं। और मेरे ख्याल से सबसे स्पेशल चीज़ है जजमेंट डे की वो रिया रिप्ली है, क्योंकि हमने ऐसे मेल डिवीजन में तो ऐसे देखा होगा ना कि हाँ भैया सुपरस्टार्स हैं काफ़ी सारे, लेकिन जब फीमेल डिवीजन से कोई विमेंस डिवीजन से सुपरस्टार आता है तो एक्चुअल में वो फैक्शन जैसी लगती है, जैसे हमको ये चाइना भी देखने को मिलती थी ना, वैसे वाली फील आती है रिया रिप्ली को देख के। तो अभी फिन बैलर ने ये कहा है कि रेसलमेनिया के बाद जो है ये और भी ज़्यादा बढ़ेगी, तो मैं उसके लिए एक्साइटेड हूँ देखने के लिए कि कौन कौन नए जो मेंबर्स हैं वो इस क्लब में, इस फैक्शन में ऐड होते हैं। हम चलते हैं गाइस अपनी अगली स्टोरी की तरफ और goldberg का रिटर्न हो सकता है, कहाँ होगा वो थोड़ी देर में बताऊंगा, लेकिन goldberg ने क्या कहा उसके बारे में सबसे पहले सुनो। उन्होंने कहा you never say never specially in wrestling, और वो ये भी कहते हैं कि अभी मैं एक रिटायरमेंट मैच बाकी है wwe से जो कि मुझे आके करना है। अब goldberg ने अगर ये कह दिया तो समझ लो अभी ये लकीर हो चुकी है पत्थर की कि अब उनको रिटायरमेंट मैच आके करना ही करना है। रिटायर तो नहीं हुए goldberg, अभी आके वो wwe के साथ कोई डील करेंगे मोटे पैसों वाली और उसके बाद फिर वो एक और मैच रेसल करेंगे। और गाइस जो अगली स्टोरी है वो भी इसी से रिलेटेड है। wwe का अगला सऊदी अरेबिया का show WWE king and queen of the ring जो इवेंट होने वाला है वो सऊदी अरेबिया से होगा। ये बात ऑफिशियल हो चुकी है, अब पीडब्ल्यू इनसाइडर ने इसको रिपोर्ट किया है, इंटरनली wwe के प्लान्स में आ चुका है और इसकी जो जगह है वो होने वाली है रियाद सिटी के अंदर और इसकी डेट होगी 27 मई की। तो अगर हम इन दोनों चीज़ों को लिंक करके देखें तो goldberg के आने का पूरा पूरा चांस लग रहा है इस वाले शो में, क्योंकि goldberg को सऊदी के शोज के लिए सऊदी के लोग देखना पसंद करते हैं, वहाँ के फ्रेंड्स देखना पसंद करते हैं। wwe क्योंकि ऑलरेडी वहाँ से काफ़ी मोटे पैसा कमाती है तो वो जो चाह रहे हैं उनकी विश को फुलफिल करना wwe की ड्यूटी होती है। तो फिर शायद हो सकता है वो जिस रिटायरमेंट मैच की goldberg बात कर रहे हो वो आपको इसी प्रीमियम लाइव इवेंट से देखने को मिल जाए। अगर इसके बारे में और भी डिटेल्स आएंगे तो डेफिनेटली मैं आपके साथ चैनल के ऊपर शेयर कर दूंगा। हम चलते हैं गाइस अपनी अगली स्टोरी की तरफ और क्रिस जेरिको के बारे में लगता है मुझे काफी जमानों से मैंने बात नहीं करी, एडब्ल्यू का पार्ट में एडब्ल्यू के बारे में बात नहीं करा। आप लोग पूछते हैं कि भाई एडब्ल्यू के बारे में क्यों कुछ नहीं बताते, तो उसके पीछे रीजन ये है कि भाई उनकी तरफ से कॉपीराइट के काफी इशू चलते हैं, इमेजेस के ऊपर ही कई बार क्लेम आ जाता है, तो फिर इसीलिए मैंने थोड़ा सेफ साइड रखने के लिए उसके बारे में नहीं जाता ज़्यादा। लेकिन गाइस एडब्ल्यू ने थोड़ा एक ए, नहीं सॉरी क्रिस जेरिको ने एक ऐसा कॉमेंट किया जो कि wwe के फैंस को थोड़ा सा चुभ जाएगा। उन्होंने कहा कि wwe मेरे लिए वो जगह नहीं है, एडब्ल्यू मेरे लिए वो जगह है, मुझे पता है wwe कैसे काम करती है और मुझे फर्क नहीं पड़ता कि वहां पर विंस है या फिर ट्रिपल एच है, जो भी उसको रन कर रहा है, मेरा जीरो इंटरेस्ट है wwe में वापस जाने के लिए। मतलब कुल मिला के जिस तरीके से wwe काम करती है, अगर वो उसको एडब्ल्यू से कंपेयर कर रहे हैं तो उनको वो फील आ ही नहीं रही wwe में जाने की। तो क्रिस जेरिको के अकॉर्डिंग वो नहीं जाने वाले wwe कंपनी में। अब जॉन मॉक्सली का अगर हम केस देखें तो वो भी काफी बार ऐसी बातें बोलते हैं, लेकिन मुझे तो भाई जॉन मॉक्सली के बारे में पूरा बिलीफ है। अपना प्रो रेसलिंग का करियर एंड करने से पहले wwe में उनको आना ही है, इस बात में कोई भी शक नहीं है, क्योंकि भाई पैसे ही wwe उन, उनको इतने सारे देगी और कुछ टाइम के बाद जाके बंदा कभी तो ऐसे जो उसको उसके अंदर इतना जोश आ रहा है वैसे मैचेस करने का कि भैया मुझे ब्लड देखना है, वो कभी जाके तो एंड होगा और फिर wwe में आएंगे। और ऊपर से उनका करियर भी है, जेरिको के केस में अगर हम बात करें तो अभी उनका करियर इतना कोई लंबा नहीं है। आएंगे तो जेरिको भी wwe में, क्योंकि जब वो रेसलिंग करना बंद कर देंगे तो उसके बाद किसी तरीके से रोल में तो भाई वन टाइम अपीयरेंस के लिए आ ही सकते हैं, लेकिन मॉक्सली के बारे में मैं थोड़ा ज़्यादा श्योर हूँ, हालांकि उस चीज़ को होने में बहुत टाइम बाकी है। और गाइस हम चलते हैं हमारी आज की नेक्स्ट फाइनल स्टोरी की तरफ, सबसे बड़ा मैच wwe का wrestlemania 39। इसके बारे में गाइस जो ऑड्स है वो स्टिल सेम बने हुए हैं, यानी कि Roman Reigns पहली बार अंडरडॉग है अपने रेसलमेनिया के किसी नहीं अपने चैंपियनशिप वाले किसी मैच के अंदर जब से उनके पास चैंपियनशिप आई है। एक टाइम पे मैकेंटायर के बराबरी पर वो पहुंचे थे, लेकिन यहाँ पे जो कोडी रोड्स हैं इस समय वो फेवरेट हैं और क्लियर फेवरेट है, ऐसा नहीं है। माइनस फोर हंड्रेड जो ऑड है वो कोडी रोड्स का है और plus two fifty Roman Reigns का है। माइनस में जितनी ज़्यादा वैल्यू होगी इसका मतलब वो सुपरस्टार के मैच में जीतने के उतने ज़्यादा चांसेस हैं। तो क्या इससे ये चीज़ पता चल गई है कि Roman Reigns की जो चैंपियनशिप है अनडिस्प्यूटेड wwe यूनिवर्सल चैंपियनशिप है वो कोडी रोड्स ले लेंगे?
मुझे तो बिलीव नहीं होता है, मुझे दोनों में से कोई बात बिलीव नहीं होती कि रोमन कि Roman Reigns हार जाएंगे ये भी बिलीव नहीं हो रहा, और कोडी रोड्स हारेंगे ये भी बिलीव नहीं हो रहा। बाकी आपको क्या लगता है इस मैच में क्या होगा, कुछ अर्ली अगर कहना चाहते हो तो कमेंट सेक्शन आप लोगों के लिए खुला है। ये वीडियो गाइस अगर आपको अच्छी लगी तो like share subscribe notification bell को ऑन कर दो and see you guys in my next video.